शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। आर्नी कृषि उपज बाजार समिति के कर्मचारियों की लालच और भ्रष्टतापूर्ण कार्य प्रणाली को उजागर करता एक मामला सामने आया है। दिग्रस से आर्नी कपास बेचने गए एक उम्रदराज किसान को उक्त समिति के कर्मियों ने टोकन देने के बदले में पैसों की मांग की, जिससे हैरान होकर किसान ने न सिर्फ अपने कपास भरे वाहन को जलाने का प्रयास किया, बल्कि कीटनाशक पीकर आत्महत्या करने की भी कोशिश की। इस घटना के बाद किसान ने नेता संबंधित किसान के बचाव में उतर आए हैं। वहीं प्रशासन ने इस घटना की सूद लेते हुए कृषि उपज समिति के प्रभारी सचिव और सहायक निबंधक को कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया है। दिग्रस शहर से लगभग 12 किलोमीटर की दूरी पर दारव्हा रोड पर स्थित आनंदवाड़ी पारधी बेड़ा में रहने वाले वजनलाल थावरा चौहान है। पेशे से ये किसान उम्रदराज शख्स अपने परिवार के साथ यहाँ रहते हैं। वजनलाल का परिवार अच्छा खासा बड़ा है, जिसमें छोटे बच्चों और बड़ों सहित लगभग 17 सदस्य शामिल है। आपको बता दें कि बीते मार्च महीने से जारी लॉकडाउन के चलते वे कपास नहीं बेच पाए। ऐसे में 19 जुलाई को एक किराए के वाहन से कपास लादकर भूखे पेट वे आर्नी के कृषि उत्पन्न बाजार समिति पहुंचे, जहां उन्हें समिति कर्मियों ने कपास बेचने के लिए टोकन देने के बदले में एक हजार रुपए की मांग की। पहले ही भूख से बेजार वजनलाल ने कई मिन्नतें की और हाथ जोड़े, लेकिन समिति के कर्मचारी नहीं माने। इस बात से आहत वजनलाल ने उपज मंडी के प्रवेश द्वार पर खड़े अपने कपास से लदे वाहन को जला दिया और एक परिचित की कीटनाशक दुकान से कीटनाशक खरीदकर उसे पीने लगे। किस्मत से आसपास के लोगों ने उन्हें रोक लिया। इस घटनाक्रम के बाद कृषि उपज समिति के पदाधिकारियों और कर्मचारियों की बोलती बंद हो गई और उनकी कपास बाद में पाँच हजार तीन सौ पचहत्तर रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से खरीद ली गई। इस घटना का पता चलते ही INBCN ने आनंदवाड़ी का रुख कर वजनलाल थावरा से बातचीत की।
तिवाऱ्यानं बोललं की बा शासनाकडून मंत्र्याकडून जेवढी मदत होईल तेवढी मदत तुला करू लावतो बेटा म्हणे, काळजी काही काळजी करू नको म्हणे तू मला.
इस घटना के बाद नींद से जागी राज्य सरकार और जिला प्रशासन हरकत में आई और संबंधित कृषि उपज समिति के प्रभारी सचिव और सहायक निबंधक को कारण बताओ नोटिस जारी कर दिया गया। इसके साथ ही बतौर राज्य सरकार के प्रतिनिधि के रूप में किसान स्वावलंबन मिशन अध्यक्ष किशोर तिवारी ने हाल ही में आनंदवाड़ी का रुख करते हुए वजनलाल से मुलाकात की और उनकी समस्याओं और शिकायतों को सुलझाने का आश्वासन दिया। इसके अलावा शुक्रवार को स्वाभिमानी शेतकरी संगठन के जिला अध्यक्ष तथा किसान नेता मनीष जाधव ने भी वजनलाल थावरा चौहान से मुलाकात कर उन्हें हर संभव मदद दिलाने का आश्वासन किया है।
आज महाराष्ट्रातला कापूस उत्पादक शेतकरी हा व्यवस्थेमध्ये रक्तबंबाळ झालेला आहे. आज आपण बघताय की दिग्रस तालुक्यामधले हे पारधी समाजाचे शेतकरी आहे की आपण त्याची एकूण आर्थिक परिस्थिती आपल्या लक्षात येईल. आज रोजी त्यांच्या घरामध्ये जवळपास पंचवीस क्विंटल कापूस शिल्लक आहे आणि व्यवस्था ही सवयीने लाचार आहे. काल यांच्यासोबत जो आर्णीमध्ये सी सी आयच्या खरेदी केंद्रावरचा जो प्रकार आहे तो खऱ्या अर्थानं शेतकऱ्याला म्हणजे मृत व्यक्तीच्या मेलेल्या मृत व्यक्तीच्या टाळूवरचा लोणी खाण्याचा प्रकार आहे. मी आपल्या माध्यमातून राज्य शासनाला विनंती करतो की जो कोणी व्यक्ती कालच्या या संबंधित प्रकरणामध्ये जबाबदार असेल त्याला पहिले कठोर शासन करावं की मरणाच्या दारावर तुम्ही शेतकऱ्यांना उभं केलेलं आहे आणि व्यवस्थेतून बेदखल झालेल्या शेतकऱ्यांना अजून कोणते दिवस पाहण्याचे बाकी या महाआघाडी शासनामध्ये राहिलेले आहे याचा विचारच राज्य शासनाने करावा व उर्वरित कापूस याचा तत्परतेने घ्यावा. जी आज आर्थिक विवंचना त्याच्यामध्ये त्याच्या कुटुंबामध्ये निर्माण झालेली आहे, त्याचे मुलं शिकत आहे, पारधी समाजाचा हा शेतकरी आहे, किमान या भावनेचा तरी त्यांनी आदर करावा व याच्या घरात राहिलेल्या कापसाचा विल्हेवाट शासनाने लावून देण्याच्या संबंधाने नियोजन करावं.
मालूम हो कि यवतमाल जिले के पालक मंत्री तथा दिग्रस दारव्हा निर्वाचन क्षेत्र के विधायक संजय राठौड़ और सांसद भावना गवली ने कई बार किसानों की विभिन्न समस्याओं पर सवाल खड़े किए थे, लेकिन इस मामले में विधायक और सांसद दोनों ने अब तक कोई सुध नहीं ली, ना ही पारधी समाज के किसान भजनलाल थावरा से मुलाकात की है। बीते तीन माह से हर गांव और शहरवासी के साथ ही मजदूर तथा किसान वर्ग आर्थिक तंगी का शिकार है और वहीं किसानों के प्रति सरकार और जनप्रतिनिधियों की अनदेखी भी बरकरार है। नतीजतन किसान वर्ग बेलगाम कृषि उपज बाजार समिति के भ्रष्ट कार्य प्रणाली का शिकार हो रहा है। उम्मीद है उपरोक्त घटना के बाद जनप्रतिनिधियों सहित सरकार किसानों के साथ जारी इस दमन चक्र को थमाने में कड़े कदम उठाएगी। INBCN NEWS के लिए जुबैर खान की रिपोर्ट।